एपिसोड 17 की स्टार्टिंग होती है और नेक्स्ट डे कुक हॉस्पिटल आती है, जहाँ डाउ से बताता है कि कभी भी अनकॉन्शियस है और वान उसके पास ही सोई हुई है। वो उसका साथ छोड़ ही नहीं रही और अब दोनों कॉन्ग को देखने के लिए जाते हैं, जहाँ कुक कॉन्ग के पास वान को सोते हुए देखती है और बोलती है, कॉन्ग हमें छोड़कर मत जाना, प्लीज़ हमारे साथ रहो। और अब कुक डाओ को बोल रही थी, मुझे यकीन नहीं हो रहा कि ये सब कॉन्ग के साथ हो रहा है। तो डाओ बोलता है, तुम्हें पता है मुझे तो कॉन्ग पर गर्व है, मैंने कभी नहीं सोचा था जिसे वो प्यार करेगा उसे वो इस हद तक प्रोटेक्ट करेगा। तो कुक बोलती है, यही तो कॉन्ग में खासियत है, वो कभी भी गोली अपने अंदर ले सकता है अपने प्यार के लिए। जब हम दोनों एक साथ यूएस में थे तब हमारे पास ज़्यादा पैसे नहीं थे, लेकिन उसने मुझे कभी भूखा रहने नहीं दिया था। वो एक ही लौता इंसान था जो मेरे साथ हमेशा रहा, उसने मुझे हमेशा हंसाया। मैं हमेशा उससे लड़ती हूँ क्योंकि मुझे पता है इससे हम अलग थोड़ी ना हो जाएंगे। मैं लकी हूँ कि मुझे कॉन्ग की तरह एक अच्छा दोस्त मिला है। और अब कुक को याद आने लगता है उसके हर बुरे वक्त में कॉन्ग उसके साथ था और अब कुक वो सब याद कर बहुत रोने लगती है, जहाँ डाउ से कंसोल करता है। और अब नेक्स्ट डे नोई और शान वान के पास आ गए थे उसका ध्यान भटकाने के लिए। वान का ध्यान कॉन्ग से हट ही नहीं रहा था, वो बस उसके उठने का इंतज़ार कर रही थी। और फिर नोई और वान दोनों टॉयलेट चले जाते हैं और तभी कॉन्ग की आंखें खुलती हैं, जहां वो शान को वान समझ के उसका हाथ पकड़ लेता है, लेकिन जैसे उसको पता लगता है वो शान है, वो उसका हाथ झट से छोड़ देता है। और तभी वहाँ वान आती है जो कि कॉन्ग को जगा हुआ देख बहुत खुश हो जाती है और उसे अपने हाथों से पानी पिलाने लगती है। और इधर कुक और बॉस दोनों स्टूडियो में अपने काम में लगे हुए थे, जहां उन दोनों के पास न्यू आता है जो कि कॉन्ग के हेल्थ के बारे में पूछ रहा था। तो कुक बोलती है, वो ठीक है, लेकिन तुम क्यों उसके बारे में पूछने आए हो? तो न्यू बोलता है, क्योंकि मेरी हिम्मत नहीं थी उसके पास जाकर ये पूछने की, जो कुछ भी हुआ वो सब मेरी वजह से हुआ। जो दो आदमी ने कॉन्ग को स्टैब किया था वो मेरे गैंग के आदमी थे। और ये सुन कुक और बॉस दोनों हैरान रह जाते हैं और कुक तो उसे मारने जा रही थी, लेकिन बॉस उसे कैसे भी करके रोकता है। तो न्यू बोलता है, मैंने बस उन दोनों को वान और कॉन्ग को परेशान करने को बोला था, पर मैंने ये कभी नहीं सोचा था ये सब हो जाएगा, मुझे माफ़ कर दो। और इधर नर्स के साथ नोई वान सब मिलकर कॉन्ग के चोट में दवा लगा रहे थे और कॉन्ग चिल्लाए जा रहा था। और इधर डाओ ड्यू से पूछ रहा था, तेरा जली के साथ क्या सीन चल रहा है? तो ड्यू बोलता है, मुझे नहीं पता, हम दोनों तो मिले भी नहीं हैं। और अब कुक के पास वान का कॉल आता है जो कि उसे बताती है कॉन्ग उठ गया है और उसे कोकोनट केक खाना है। तो क्या वो ड्यू के शॉप से ला देगी, जिसके लिए कुक मान जाती है, बिकॉज वो ऑलरेडी कुक के लिए केक ले रही थी। और वो कॉन्ग की उठ जाने वाली गुड न्यूज़ डाओ और ड्यू दोनों को सुनाती है।
और अब सब हॉस्पिटल आ जाते हैं, जहाँ कुक उसे उसकी तबीयत के बारे में पूछ रही थी, जहाँ कॉन्ग बोलता है, मैं ठीक हूँ, लेकिन दर्द अभी भी है, मगर चिंता मत करो, मुझे तुम सब याद हो। और वो बॉस को पहचानने से मना करने लगता है तो सब हंसने लगते हैं। तो बॉस बोलता है, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, तुम मुझे कैसे भूल सकते हो? तुम्हारे पेट में चाकू मारा गया है, ना कि तुम्हारे सर में। और अब कुक सबको अपने बर्थडे का याद दिलाती है, जो कि जल्द ही आने वाला था। और अब नेक्स्ट डे कुक वान को एग्ज़ाम सेंटर में छोड़ने गई थी, जहां वान कॉन्ग को लेकर फिक्र में थी। तो कुक बोलती है, तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हारे अब्सेंस में कॉन्ग का ख्याल रखूंगी। और तुम्हें पता है एक बात, मुझे लगता है कॉन्ग तुम्हारे लिए परफेक्ट है। और ये सुन वान इतनी खुश हो जाती है कि कुक को हग करके प्यार देने लगती है। और अब नेक्स्ट सीन में वान डाओ कुक तीनों कॉन्ग को डिस्चार्ज करके घर लेकर आ जाते हैं, जहां कॉन्ग के पैर में डाओ सूटकेस गिरा देता है और उस बेचारे का हालत ख़राब हो जाता है। और वान इसके बाद से डाओ को कॉन्ग को छूने से साफ मना कर देती है। और आज आंटी एथ को पता चलता है डाओ कॉन्ग का भाई है और उन्हें तो डाओ कुछ ज़्यादा ही हैंडसम लग गया था और वो उसकी फ़ैन बन गई थी। और अब कॉन्ग वान के मुंह में थोड़ी चिंता देखता है और उसके बारे में पूछता है तो वान बोलती है, मैं अपने फ्रेंड्स के साथ हुआ हिन जा रही हूँ दो दिनों के लिए और होटल बुकड कर दिया गया है, इसलिए मैं उसे पोस्टपोन नहीं कर सकती, पर मैं तुम्हें कंपनी देना चाहती हूँ, तो अब मैं क्या करूँ? तो कॉन्ग बोलता है, मुझे तुम्हारे कंपनी नहीं चाहिए, मुझे तुम्हारा प्यार चाहिए, जाओ तुम अपने दोस्तों के साथ इंजॉय करो क्योंकि मैं भी तुम्हारे साथ जाने वाला हूँ। लेकिन वान और डाओ उसके इस डिसीज़न से ओके नहीं थे बिकॉज उसकी अभी तबीयत ठीक नहीं थी। लेकिन कुक बोलती है, ये आइडिया ज़्यादा बेटर है, हाँ तुम जाओ वान के साथ। और ये सुन कॉन्ग को अजीब लगता है और वो बोलता है, तुम आज इतनी अच्छी बनने का एक्ट क्यों कर रही हो? तो कुक बोलती है, क्योंकि मैं सुंदर और अच्छी हूँ, लेकिन तुम अपने चोट का ध्यान रखना। और अब अगेन डाओ कॉन्ग के पैरों में चढ़कर उसे चोट पहुंचा देता है, जो देख कुक उसे वहां से लेकर चली जाती है। और डाओ उसे पूछता है, तुम्हें हुआ क्या है जो तुम इतना अच्छा होने का एक्ट कर रही हो? तो कुक बोलती है, मैं बस चाहती हूँ कॉन्ग ट्रैवल करे और वो इस बहाने वान का ख्याल भी रखेगा मेरे लिए। तो डाओ बोलता है, इसका मतलब अब तुम मेरे भाई में ट्रस्ट करती हो, मुझे अच्छा लगा ये सुनकर, मैंने कभी नहीं सोचा था तुम इसके लिए मानोगी। और अब नेक्स्ट डे वान के सारे फ्रेंड्स जाने के लिए उसके घर आ गए थे, जहां उनका भी कहना था, क्या कॉन्ग की तबीयत ठीक है जो वो जा सकता है? तो कॉन्ग बोलता है, ऑफ कोर्स मैं जा सकता हूँ, अगर मैं तुम लोग के साथ नहीं जाऊंगा लड़कियों तो सिर्फ शान तुम्हारे साथ जाएगा और इस लड़के से तुम लोग सेफ नहीं हो। और अब वान कुक को एक गुड बाय हग देती है और कुक बोलती है, मुझे लगा था तुम वान का ख्याल रखोगे, बट अब देखकर लग रहा है वान ही तुम्हारा ख्याल रखेगी। और अब सारे लोग चले जाते हैं और हमारे डाओ और कुक दोनों का क्यूट रोमांस चालू हो जाता है।
और अब कुक डाव को अपने साथ अपने बेडरूम लेकर आ जाती है, जहां हम उसकी फ़ोटो कॉन्ग के साथ बहुत सारी देखते हैं बचपन से लेकर अभी तक की। तो डाव बोलता है, तुम दोनों साथ में अच्छे लगते हो और तुम दोनों के बीच बहुत कुछ कॉमन है, इसलिए तुम दोनों एक दूसरे को डेट कर सकते थे। तो कुक बोलती है, लोगों को लगता है मैं और कॉन्ग एक कपल है, क्या तुमने नहीं सोचा था ऐसा? तो डाव बोलता है, नहीं, मैं अपने भाई को जानता हूँ, वो तुम्हारी जैसी लड़की को भाव नहीं देगा। तो कुक बोलती है, तुम्हारे कहने का क्या मतलब है? तो डाव बोलता है, पर तुम जैसी हो मेरे लिए परफेक्ट हो। और ये सुन कुक ब्लश करना शुरू कर देती है और फिर इन दोनों का रोमांस स्टार्ट हो जाता है। और फिर नेक्स्ट सीन में कुक स्टूडियो जाने के लिए तैयार होती है, जहां वो डाव को भी साथ चलने को बोलती है और वो उसका असिस्टेंट बनने का काम करेगा। जो सुन डाव तो बड़ा खुश हो गया था। और अब दोनों स्टूडियो आ जाते हैं, जहां कुक काम पे लगी हुई थी और उसका ध्यान जाता है कि डाव के पीछे तो बहुत लड़कियां पड़ गई हैं, तो वो सबको उससे दूर करती है और कुक देखती है डाव सबके साथ बड़े अच्छे से घुल मिल जा रहा था, जो देख उसे खुशी मिल रही थी। और अब डाओ और कुक दोनों रोमांस में लग गए थे, जहां उन दोनों को बॉस देख लेता है और उसे पता चल जाता है कि डाओ और कुक दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं, इसलिए वो बोलता है, मैंने तो कुछ देखा ही नहीं। जो सुन कुक ब्लश करने लगती है। और अब हम लोग रात का सीन देखते हैं, जहां डाओ बोल रहा था, कुक तुमने मुझे बताया ही नहीं, तुम्हें इस बर्थडे क्या चाहिए? तो कुक बोलती है, मुझे रोजेस चाहिए, बहुत सारे, मतलब कि पूरा रूम भर के रोजेस चाहिए। और ये विश डाओ को कुछ ज़्यादा ही मेलोड्रामेटिक लग रही थी। और इधर कॉन्ग सबको अपने अब्रॉड की कहानी सुना रहा था। जब मैं अपने दोस्तों के साथ अब्रॉड गया था तब हम लोग इतने थके हुए थे कि हम लोग होटल जाते ही सो गए थे। और तब मुझे एक सपना आया, एक औरत का। मुझे नहीं पता वो सपना था या रियलिटी, लेकिन उस औरत ने मेरे कानों में कुछ बोला था कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। और ये सब सुन सभी लड़कियां डर रही थी कि शान उन लोगों को और डरा देता है। और अब वान कॉन्ग का केयर करने लगती है, जो देख वान के दोस्त बड़े खुश हो रहे थे। और अब वान बोलती है, शान मैं तुमसे माफ़ी मांगना चाह रही थी, बट मुझे सही वक्त ही नहीं मिल रहा था। तो शान बोलता है, माफ़ी पर किस लिए? तो वान बोलती है, मुझे हमेशा गिल्ट होता रहता है, मैं जानती हूँ मैंने जो किया वो क्रूल था, मैं बस तुम्हें सॉरी बोलना चाहती हूँ अगर मैंने तुम्हें कभी भी हर्ट किया हो उसके लिए। तो ये सब सुन शान उसे माफ़ कर देता है। और कॉन्ग बोलता है, सब यहाँ एक साथ आए हैं और ये लास्ट ट्रिप है तुम लोगों के हाई स्कूल की, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम सब अपने दिल को खोलो और जो तुम्हारे मन में है वो सब कुछ बोल दो, जिससे तुम लोग की दोस्ती हमेशा टिकी रहे। तो कोको बोलती है, मुझे अच्छा लगा वान कि तुमने अपने दिल की बात रखी, मुझे पता है तुम कैसा फील कर रही हो, लेकिन ये बात जानने के लिए मुझे बहुत टाइम लग गया था, जबकि हम लोग इतने वक्त से दोस्त थे, लेकिन अब मुझे तुमसे कुछ क्लैरिटी चाहिए।
जब तुम अपने प्रॉब्लम से भागती हो, उसके प्रोसेस में तुम बहुत से लोगों को हर्ट कर देती हो और सच कहूँ तो मुझे तुम्हारी पर्सनालिटी बिल्कुल भी पसंद नहीं है। लेकिन जब मैं सोचती हूँ तो मुझे स्टार्टिंग वाली वान याद आती है, जिसे मेरी पहली बार दोस्ती हुई थी और उस वान से मैं बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ। और ये सब सुन वान को अच्छा लगता है और फिर ये सभी एक दूसरे के साथ खूब मस्ती करने लगते हैं। और इसी के साथ इस एपिसोड की एंडिंग हो जाती है। Hope you guys will enjoy it.
There was a time when you had me falling to the ground like a king.